उजालों को तो अब वनवास ही लेना पड़ेगा। सूर्य के बेटे अंधेरों का समर्थन कर रहे हैं। नमस्कार, मैं जनवक्ता Shriom Gautam और आज जैसी खबर थी रात को, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में मसूद अजहर को अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी घोषित करने के लिए अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन और जापान ने पूरी कोशिश की, लेकिन चौथी बार चीन नाम के देश ने उस पूरे मसले पर Veto लगाकर भारत को एक बार फिर झटका दिया। ये चौथी बार है कि चीन ने इस मामले में Veto लगाया है और मसूद अजहर को अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी घोषित नहीं होने दिया। इसके कई सारे मायने हैं। अगर वो अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी घोषित हो जाता तो भारत को फिर खुली छूट मिल जाती उस व्यक्ति के खिलाफ कार्रवाई करने की। तब भारत उसको Pakistan में किसी भी जगह एयर स्ट्राइक में मार सकता था, जैसे कि अमेरिका ने ओसामा बिन लादेन को मारा था। लेकिन ये नहीं हो पाया। ये क्यों नहीं हो पाया, इसकी कई सारी वजह हैं। पहली वजह तो ये है कि चीन के आर्थिक हित जो Pakistan में हैं वो उनका रिस्क नहीं लेना चाहता, इसलिए उसने मसूद अजहर को आतंकवादी घोषित नहीं होने दिया। दूसरी वजह है कि चीन को यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में स्थायी सदस्यता मिली हुई है और veto power मिली हुई है, जिसका दुरुपयोग वो भारत के खिलाफ करता है, Pakistan से यारी निभाने के लिए करता है। लेकिन इसी veto power में एक और गुनहगार है जो भारत का ही प्रधानमंत्री रहा है, जिस पर आज फिर से सवाल उठाए गए भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, क्योंकि उसी की बेटी के पोते ने आज भारत की कूटनीति पर सवाल उठाए थे, भारत के प्रधानमंत्री को कमजोर प्रधानमंत्री कहकर हंसी उड़ाने की कोशिश की थी और चीन ने जो मसूद अजहर को बचाने का काम किया उसका जश्न भी मनाने की कोशिश की थी। तो बात फिर निकल कर आई कि ये जो veto power चीन भारत के खिलाफ बार-बार मसूद अजहर के लिए इस्तेमाल करता है, ये उसको मिली कैसे? इसको लेकर तमाम सवाल उठते रहे। आज हम उसी सवाल से पहले शुरू करेंगे, फिर बताएंगे कि चीन ने मसूद अजहर को किन आर्थिक हितों की वजह से बताया, बचाया और यह भी बताएँगे कि इस नेहरू गांधी परिवार की वजह से भारत को और कितनी समस्याएँ बार बार झेलनी पड़ती हैं। ये जो नेहरू गांधी खानदान है, जिसने तमाम वर्षों तक इस देश पर शासन किया, इसका खून चूसा और बदले में इस देश को बड़ी बड़ी समस्याएँ उपहार में दे दी। दरअसल उन्नीस सौ तिरपन में जब China के अंदर क्रांति कहिए या तख्ता पलट कह लीजिए, जब ये हुआ था तो China की जो उस समय की सरकार थी वो फॉर्मोसा यानी कि ताइवान में शिफ्ट हो गई थी, निर्वासित हो गई थी। यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की जो सीट थी वो उस समय की फॉर्मोसा में बैठी हुई रिपब्लिक ऑफ China की सरकार के पास थी, यानी कि ताइवान के पास थी। तब तमाम महाशक्तियों ने ये सीट देने के लिए, स्थायी सदस्यता के लिए भारत को ऑफर किया था और उस समय भारत का प्रधानमंत्री दुर्भाग्य से जवाहरलाल नाम का व्यक्ति था। जवाहरलाल ने अपने सफेद कबूतरों वाली नीति को अपनाते हुए वो ऑफर ठुकराया और उसके लिए सिफारिश की कम्युनिस्ट चीन की, यानी कि रिपब्लिक ऑफ China यानी ताइवान को जो सीट उस समय हासिल थी, जब उसको किसी दूसरे देश को देने की बात आई यानी भारत को देने की बात आई थी, तब जवाहरलाल ने कह दिया कि नहीं, इसको पीपल्स रिपब्लिक ऑफ China यानी कि पीआरसी को दे दिया जाए, कम्युनिस्ट देश को दे दिया जाए, और इस तरीके से वो veto power और सुरक्षा परिषद की स्थायी सदस्यता चीन को मिल गई। जिसके बाद चीन एक महाशक्ति बन गया और आज उसका खामियाजा भारत को ही उठाना पड़ रहा है, जिसके प्रधानमंत्री ने चीन को ये सुरक्षा परिषद की veto power गिफ्ट में दी थी। चीन ने इसका जवाब जवाहर को भी दिया था और जवाहर के प्रधानमंत्री रहते हुए भारत पर आक्रमण किया था और जम्मू कश्मीर का एक बड़ा भूभाग आज भी उसी चीन के पास कब्जे में है। जवाहर ने ही कश्मीर समस्या की जड़ें बोई थी। शेख अब्दुल्ला से भाईचारा निभाते हुए जब महाराजा हरि सिंह ने इसके विलय की बात की तो उसने उसको विशेष दर्जा दे दिया, पैंतीस ए दे दिया, 370 दे दिया।
उसका नतीजा ये है कि आज कश्मीर भारत का अभिन्न अंग होते हुए भी वहाँ के जो नागरिक हैं वो अपने आप को भारतीय कहने से हिचकते हैं, क्योंकि उनको अलग से संविधान मिला हुआ है, अलग से 35 ए के द्वारा उसे विशेष दर्जा मिला हुआ है। आज जो कश्मीर का हिस्सा Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर कहलाता है, उसके पीछे भी यही नेहरू गांधी परिवार है। इसी नेहरू गांधी परिवार के सत्ता में रहते हुए Pakistan ने उस हिस्से को अपने कब्जे में लिया और 1971 के जिस युद्ध को लेकर Congress पार्टी अपने आप को बड़ा सूरमा बताने की कोशिश करती है, भारत की सेनाओं ने जिस जंबाज लड़ाई के द्वारा उसके तिरानवे हजार सैनिकों को कब्जे में ले लिया था और तब पूरे देश को यह उम्मीद थी कि अब जो Pak ऑक्यूपाइड कश्मीर कहा जाने वाला कश्मीर का हिस्सा है वो भारत वापस ले लेगा इन सैनिकों के बदले में। तब भारत की गांधी नेहरू परिवार से आने वाली उस प्रधानमंत्री ने बिना उस हिस्से को वापस लिए और बिना Pakistan में भारत के सैनिकों को वापस लिए Pakistan के तिरानवे हजार सैनिक छोड़ दिए थे। ये बहुत ही शर्मनाक फैसला था जो इंदिरा गांधी ने लिया था। युद्ध विज्ञान का अध्ययन करते हुए जब हम इस बात को पढ़ा करते थे तो बड़े गुस्सा हुआ करते थे, लेकिन आज पता चलता है कि वास्तव में वो बहुत बड़ी गद्दारी थी जो इंदिरा गांधी ने की थी, क्योंकि उस समय Pakistan में भारत के भी करीब 250 सैनिक बंदी थे, उनको वापस नहीं लिया गया, पाकिस्तानी सैनिक छोड़ दिए गए और वो 250 सैनिक Pakistan की जेलों में यातना सहने के लिए मजबूर हुए। जब तक उनमें से कुछ जिंदा रहे उन्हें वहाँ सताया जाता रहा। यह सब मैं आज इसलिए बता रहा हूँ कि आज Congress पार्टी का जो राष्ट्रीय अध्यक्ष है वो सवाल उठाता है, वाजपेयी सरकार के जमाने में एक सौ तिरपन यात्रियों को छोड़े जाने के बाद के बदले में तीन जो आतंकवादी छोड़े गए थे उनमें मसूद अजहर भी था, इस बात को कहता है। तो उसी तर्क के आधार पर यह भी कहा जा सकता है कि आज जो China ने भारत के साथ किया है उसके लिए Jawaharlal Nehru भी बराबर का गुनहगार है। आज Pakistan के पास जो भारत का हिस्सा है उसके लिए इंदिरा गांधी भी बराबर की गुनहगार है।
क्योंकि एक तर्क को आप एक तरफ लगाएंगे और दूसरी तरफ नहीं लगाएंगे तो न्याय नहीं हो सकता। अब बात आती है कि China ने मसूद अजहर को क्यों बचाया। दरअसल चीन Pakistan में होकर समुद्र तक एक कॉरिडोर बना रहा है, जो कॉरिडोर Pak ऑक्यूपाइड कश्मीर से होकर भी जाता है और Pakistan के कई राज्यों से होकर जाता है। चीन को यह डर है कि अगर उसने मसूद अजहर को आतंकवादी घोषित हो जाने दिया तो जैसे मोहम्मद और और भी जो कट्टरपंथी Pakistan में हैं वो उसके कॉरिडोर को नहीं बनने देंगे। इसीलिए चीन ने मसूद अजहर और उसके कट्टरपंथी साथियों से पंगा लेने की बजाय भारत से पंगा लेना ज्यादा सुरक्षित समझा। अपने 40 से 50 हजार करोड़ के उस कॉरिडोर को बचाने के लिए चीन ने ये कदम उठाया। उसे पता है कि ऐसा कदम उठाने के बाद वो विश्व बिरादरी में एक खलनायक बन जाएगा, लेकिन चीन को खलनायक बनना पसंद है पर अपना फायदा छोड़ना कहीं भी गवारा नहीं है। इसके जवाब में भारत क्या कर सकता है? चीन चूंकि आर्थिक रूप से इस फैसले को ले रहा है तो चीन का सबसे बड़ा जो निर्यात है वो भारत से होता है। अगर हम भी एकजुटता दिखाएं और भारत सरकार से यह अनुरोध करें कि चीन से पूरा आयात बंद कर दिया जाए, जिस तरीके से हमने Pakistan से आने वाली वस्तुओं पर 200 प्रतिशत की ड्यूटी लगाई, कस्टम ड्यूटी बढ़ा दी हमने, उसी तरीके से चीन से आने वाले सामानों पर भी 200 प्रतिशत अगर कस्टम ड्यूटी बढ़ा दी जाती है तो यह चीन के लिए बहुत बड़ा झटका होगा। और चीन चूंकि कम्युनिस्ट देश है, उसको वहां अपने यहाँ नागरिकों को रोजगार देना पड़ता है और रोजगार देने के लिए वो डंपिंग की प्रक्रिया अपनाता है, यानी कि सामान को महंगा होते हुए भी सस्ता बेचने की कोशिश करता है। तब चीन का सामान भारत में सस्ता नहीं होगा और इस तरह चीन की अर्थव्यवस्था घुटनों पर आ जाएगी। ऐसा निर्णय लेने के लिए भारत में एक मजबूत सरकार की जरूरत है, क्योंकि अब आचार संहिता लागू हो सकती है, अब ऐसा फैसला हो नहीं सकता। ऐसा फैसला होने के लिए संसद में विधेयक लाना पड़ेगा। तो भारत के नागरिकों को चाहिए कि वो देश में एक मजबूत सरकार चुने जिससे चीन के खिलाफ कड़े कदम उठाए जा सकें। आज भारतीय जनता पार्टी की तरफ से रविशंकर प्रसाद ने राहुल गांधी पर निशाना साधते हुए यही सारी बातें भी कही और राहुल से पूछा कि क्या अब वो जवाहरलाल को, जो इस पूरे मामले के दोषी हैं, veto power दिलाने के दोषी हैं, कमजोर प्रधानमंत्री कहेगा।
आज सुषमा स्वराज ने भी कहा कि Pakistan जो बातचीत की, एक तरफ बातचीत के लिए कह रहा है, आज Pakistan के प्रधानमंत्री ने जिस तरीके से गोपाल चावला से मुलाकात की है, हाफिज सईद के सहयोगी से और खालिस्तान के नाम पर आतंकवाद फैलाने की कोशिश करने वाले गद्दार आतंकवादी से मुलाकात की है, वो ये दर्शाता है कि Pakistan की जो सरकार है वो आतंकवादियों के साथ है। उसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अगर Pakistan के Imaran Khan बड़े नेता हैं तो पहले मसूद अजहर को भारत को सौंपें, उसके बाद बातचीत होगी। तो सीधे तौर पर भारतीय जनता पार्टी की तरफ से यह कह दिया गया कि मसूद अजहर हमारा गुनहगार है, आतंकवाद को फैलाने का काम Pakistan कर रहा है, जब तक वो बंद नहीं होगा हम बातचीत नहीं करेंगे। इन सारी बातों के बाद Imaran Khan ने जिस तरीके से गोपाल चावला से मुलाकात की है, तो ये उन लोगों के मुंह पर भी एक बड़ा तमाचा है, वो जो सिद्धू जैसे लोग हैं, दिग्विजय सिंह जैसे लोग हैं या बरखा रवीश जैसे पत्रकार हैं, जो शांति का नोबेल पुरस्कार दिलाने की बात Imaran Khan के लिए कर रहे थे। अब उन्हें शायद अकल आए कि ये वही Imaran Khan है जो गोपाल चावला और हाफिज सईद या फिर मसूद अजहर के साथ गलवैयां करता है, उनके साथ मुलाकातें करता है, लेकिन दिखाने की कोशिश ये करता है कि वो कितना शरीफ आदमी है। वो लोग जिस तरीके से इस अभिनंदन, विंग कमांडर अभिनंदन की वापसी के लिए उसको बधाई दे रहे थे, वो नहीं जानते कि उसकी वापसी के लिए Pakistan भारत की कूटनीति की वजह से मजबूर हुआ था। क्योंकि कल अमेरिका के एक प्रवक्ता ने भी कहा कि हाफिज सईद जैसे मोहम्मद और मसूद अजहर पूरी विश्व शांति के लिए खतरा है, उसको बैन होना चाहिए, उसके लिए उसके खिलाफ बहुत सारे सबूत वहाँ यूएन में दिए जा चुके हैं। उससे पहले ट्रंप ने भी कहा था कि हम पूरी तरीके से Pakistan पर दबाव डाल रहे हैं, और उसी दबाव का नतीजा था कि भारत के आगे झुकते हुए Pakistan को भारत का विंग कमांडर 60 घंटे के अंदर वापस करना पड़ा था। लेकिन इस देश के गद्दार विपक्षी नेताओं के लिए क्या कहेंगे कि आतंकवादियों को प्रश्रय देने वाले, उनको बढ़ावा देने वाले, उनका संरक्षण करने वाले Pakistan के नेताओं को वो शांति पुरस्कार दिलाने की बात करते हैं। वो भारत देश की सरकार पर सवाल उठाते हैं, वो भारत की कूटनीति पर सवाल उठाते हैं, लेकिन भूल जाते हैं आज जो कश्मीर में समस्या बनी हुई है, आतंकवाद फैल रहा है, उसके लिए भी वही व्यक्ति जिम्मेदार था और आज जो Pakistan के पास कश्मीर का बड़ा हिस्सा है, उसको लेने में भी उसकी खुद की दादी जिम्मेदार रही थी। अगर तिरानवे हज़ार सैनिकों के बदले में वो मांग की जाती तो Pakistan को देना पड़ता। लेकिन सेना की बहादुरी को, देश की भावनाओं को और इस देश की सुरक्षा को दांव पर लगाने का काम Congress की पुरानी परंपरा रही है। Congress पार्टी कभी भी देश के लिए नहीं सोचती, इसके नेता कभी देश के लिए नहीं सोचते। यही उनके आने वाले बयानों में रोज रोज के ट्वीट्स में साफ जाहिर होता है। जय हिंद, जय भारत।